दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट Excel की सीरीज में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम सीखने वाले हैं advanced vlookup. देखो दोस्तों, लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि vlookup क्या है, vlookup कैसे काम करता है, साथ ही vlookup इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज आप प्लेलिस्ट में जाके उस वीडियो को जरूर देखिए। अब यहाँ पे जो हमारा आज का टॉपिक है advanced vlookup. आज के टाइम में क्या है कि अगर आप interview में जा रहे हो तो उनको पता है कि vlookup बहुत ही ईजी है, तो vlookup लगाना सबको आता है। लेकिन एडवांस नॉलेज के लिए वो आपको बोलते हैं advanced vlookup अप्लाई करने के लिए। अभी advanced vlookup होता क्या है, देखो नॉर्मली क्या करोगे, अगर आप कंप्यूटर स्क्रीन पे ध्यान दें कि पहले आप नेम पर vlookup निकालोगे, फिर उसके बाद इसको इस तरीके से ड्रैग करोगे और तब ये vlookup यहाँ पे अप्लाई होता है, राइट। लेकिन आपसे ये कहा जाएगा कि आपको एक ही बार में इन पूरे को सेलेक्ट करना है और यहाँ पे एक ही फॉर्मूला डालना है और वो सब पर, यानी कि vlookup सब पर, ये जो जितने भी यहाँ पे सेल है तीनों, सब पर एक ही बार में अप्लाई हो जाए, तो वो आप कैसे करोगे? तो आज की इस वीडियो में हम समझेंगे कि एक ही बार में आप मल्टीपल सेल्स पर vlookup कैसे अप्लाई कर सकते हैं। सो मेरा नाम है राहुल और शुरू करते हैं आज का टॉपिक। अब दोस्तों सिंपली आ जाते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और यहाँ पे करना क्या है, सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना है ये जो रेंज है, यानी इन तीनों सेल को आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ लिखना है equal VLOOKUP, normally lookup VLOOKUP हमने लिया। अब यहाँ पे आपको करना है लुकअप वैल्यू सेलेक्ट। सबसे पहली चीज क्या बोली है, लुकअप वैल्यू। तो लुकअप वैल्यू क्या, हम किसके भी पे डेटा ढूंढ रहे हैं, आईडी के भी पे। तो हमने 103 को सेलेक्ट कर लिया, कोमा। अब ये कह रहा है टेबल अरे, यानी कि आपका डेटा कहाँ पर अवेलेबल है, तो हमारा डेटा अवेलेबल है यहाँ पे। तो हम यहाँ से लेके पूरा जितना बड़ा भी आपका डेटा है आप सेलेक्ट कर लीजिए इसे। तो हमने सेलेक्ट किया। अगर आपको ये फॉर्म सेलेक्ट करने में दिक्कत होगी इन फ्यूचर तो आप पहले वाले को सेलेक्ट करो, कंट्रोल शिफ्ट को होल्ड किया और राइट एरो की को प्रेस करना है ताकि राइट वाला एरिना सेलेक्ट हो, और डाउन एरो की को प्रेस किया तो डाउन वाला जो एरिना है वो सेलेक्ट हो जाए। हमने किया, प्रेस करेंगे कोमा। अब यहाँ पे आता है कॉलम इंडेक्स नंबर, जो कि advanced vlookup में सबसे इंपॉर्टेंट है। देखो नॉर्मली यहाँ पे जितनी भी चीजें हैं, जैसे ये नेम है, इसके लिए भी जो लुकअप है वो यही रहेगा, लुकअप वैल्यू यही रहेगी, टेबल भी यही रहेगी, डेजिग्नेशन में भी लुकअप वैल्यू यही रहेगी, टेबल भी यही रहेगी, बेसिक सैलरी में भी लुकअप वैल्यू और टेबल यही रहेगा। लेकिन अगर मैं बात करूं कॉलम नंबर की, तो वो तीनों में अलग अलग होगा। इसमें कॉलम नंबर 2 आएगा, इसमें कॉलम नंबर 3, इसमें कॉलम नंबर 4। तो अब हमें यहाँ पे कॉलम जो बार बार चेंज होंगे उसके लिए एक फॉर्मूला यूज करना है जो है कॉलम्स। हमने क्या लगाया, कॉलम्स। अब ये क्या करता है कि जितना अरे आप सेलेक्ट करोगे वो आपको उसका नंबर बताएगा। जैसे मैंने 2 अरे सेलेक्ट किया तो उसका नंबर क्या होगा, 2, 3 अरे सेलेक्ट किया तो 3, 4 अरे सेलेक्ट किया तो 4।
अब आपको करना क्या है कि हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे इन दो अरे को, ठीक है, ध्यान देंगे। अब ये करने के बाद आपको इसको बंद करना है, कोमा करना और प्रेस करना है जीरो। अब अभी रुकना, एंटर प्रेस नहीं करना। अब ध्यान देंगे कि मेन इसमें क्या करना है। देखो जो जो चीजें सब में सेम रहेगी, जैसे लुकअप वैल्यू नेम में भी वही रहेगा, डेजिग्नेशन में भी वही रहेगा, बेसिक सैलरी में भी वही रहेगा, तो इसको हम कर देंगे फिक्स। अब फिक्स किससे करेंगे, एफ फोर से। इसी तरीके से टेबल भी सब में यही रहेगा, तो कर दिया एफ फोर, और ये जो टेबल का दूसरा सेक्शन है ये भी हमने कर दिया एफ फोर। अब क्या होगा कि ये लुकअप वैल्यू और टेबल सब में ऐसे ही रहेगी, मतलब जो इसका सेल है ड्रैग होने पे चेंज नहीं होगा। अब इसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे जो कॉलम्स में हमने दो सेलेक्ट किए हैं, एक ए वन और एक बी वन, तो हमें यहाँ पे ए वन को फिक्स करना है एफ फोर से। अब होगा क्या कि जब ये आगे पे अप्लाई होगा तो ए वन और ये बी वन इसका जो आएगा वो वैल्यू आई दो। अब जब ये दोबारा खींचेगा, मतलब नेक्स्ट स्किल निकलेगा, तो ऑटोमेटिकली ये नेम बढ़ के हो जाएगा डेजिग्नेशन पे तीन, जो भी मैं आपको करके बताता हूँ। तो यहाँ पे हमने ये किया, सिर्फ जो पहला वाला है, जो आपने कॉलम्स को सेलेक्ट किया, जो पहला वाला है उसको आपको फिक्स करना है, दूसरे वाले को फिक्स नहीं करना। कोमा करना है जीरो, जो कि अप्रोक्सीमेट मैच के लिए है, और प्रेस करना है कंट्रोल होल्ड करके एंटर। ध्यान रहे, एक उंगली से कंट्रोल दबाना है और दूसरे से प्रेस करना है एंटर और करना एंटर। आप देखिए सबके लिए आ गया। अब मैं जो आपको बता रहा था कि हमने जो फिक्स किया था, देखो यहाँ पे कॉलम नंबर ध्यान देंगे, यहाँ क्या है ए वन से लेके बी वन, और यहाँ पे क्या है ए वन से लेके सी वन, मतलब अगले वाले के लिए ऑटोमेटिकली वो ड्रैग हो गया और मैंने ए वन को फिक्स कर दिया था, तो ए वन वैसा का वैसा ही है, सी वन तक उसकी रेंज जो है बढ़ गई। तो ए वन से बी वन कितना हुआ, एक दो, ए वन से सी वन यानी कि एक दो तीन, तो इसमें कॉलम नंबर ऑटोमेटिकली क्या आ गया तीन। और यहाँ पे आप देखोगे कि डी वन यानी कि वन टू थ्री फोर, तो कॉलम नंबर क्या आ गया चार। तो इस तरीके से advanced vlookup लगाया जाता है, जहां पे आप एक ही बार में जितने मल्टीपल सेल्स हैं आपके जो फर्दर हैं उनका आप आसानी से vlookup अप्लाई कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा और ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। बिलीव मी कि interview के दौरान ये जो क्वेश्चन है वो जरूर पूछा जाता है कि भैया एक ही बार में vlookup लगाना है, तुम्हें अलग-अलग नहीं लगाना। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हाँ साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.